देखे आज का दिन एक अधियास से एक दिन है दुनिया के सबसे बड़े लोकतंद्र भारत की संसद में नौ गठिस संसद और नौ निर्वाचित लोकसभा के माननी अध्यक्स सियोम बिरला जी ने आपात काल की पचास वर्ष पूर्ण होने पर आपात काल की विरोध में एक निंदा प्रस्ताव पारित किया है मैं उनके इस प्रियास के लिए मानने सिय बिरला जी का हिरदै से अविनंदन करता हूँ उन्हें अंतहकरण से धन्यवा देते हुए सभी नौ निर्वाचित मानने संससदस्यों को अपनी हिरदै से बधाई भी देता हूँ और इस प्रस्ताव के लिए आभार भी ब्यक्त करता हूँ हम सब जानते हैं कि 25 जून 1975 मध्यरात्री में पत्कालीन कॉंग्रेस नेत्रत्तों की सरकार ने सीमती इंद्रा गानी जी के नेत्रत्तों में उस सम्मिधान का गला घोंटें का कारे किया था जिस सम्मिधान की सपत लेकर के वह देश की प्रधान मंत्री बनी थी यहना केवल सम्मिधान का गला घोंटें का कुछित प्रयास थे वल्कि एक प्रकार से लोक्तंत्र की हत्या करने का प्रयास था पचास वर्स बेटने के उपरांत कॉंग्रेस के इस काले कारनामों को जनता तक पहुँचाना या उस्यक है आज भारत की संसदने वही कारे किया है क्योंकि कांग्रेस की निकाव वर्तमान नित्रत्वा जिस तरीके से देश की जनता को गुमरा कर रहा था समिधान के नाम पर आरक्षन समाप्त करने के नाम पर इसके लिए उनके काले कार नामों से देश की जनता को उगत कराना त्यनता उस चेक है पर आज भारत की संसद ने वही एत्यासिक कारे किया है कॉंग्रेस भले ही चेहरे बदले हो लेकिन आज उसका चरित राज भी वही अधिनायकवादी है ताना साही पूर्ण है लोकतांत्रिक मुल्यों और संब्धानिक संस्थाओं पर आज भी उसका विश्वास नहीं है और इसलिए भारत की हर संब्धानिक संस्थाओं को कड़गरे में खड़ा करना भारत के बाहर जाकर के भारत के लोकतंद्र पर भारत की चुनाव की प्रक्रिया पर प्रस्ण खड़ा करना इनकी फित्रत बन चुकी है कौन नहीं जानता है कि कॉंग्रेस ने समिधान लागू होने से लेकर के 2014 तक 75 बार भारत के समिधान में संसोधन किये कौन नहीं जानता है कि अनुछे 356 का दुर्पयोग करते वे 90 बार कॉंग्रेस ने विभिन राज्यों की सरकारों को लोकतांत्रिक तरीके से चुने गई सरकारों को परखास्त करने का काम किया था कौन नहीं जानता है कि अपने राजनितिक स्वार्थों के लिए कौंग्रेस ने देश की अखंडता के साथ खिलवार किया और कौंग्रेस के इन काले कारणामों की एक लंबी फेरस्त में आपात काल भी आता है आपात काल कि इस काला काली घटा को वर्तमान पीड़ी का उगत कराने के लिए आज देश की संसदने एक एथ्यासिक निर्णे लेकर के यह निंदा प्रस्ताव पारित किया है यह सच्मुच एक अविनिंदनी प्रियास है वर्तमान पीड़ी को बताने का प्रियास है मैं नौ गट्ट संसद और नौ निर्वाचित लोक सभा के मानने अध्यक सियोम बिरला जी का है इस सासी कदम के लिए हिर्दे से विनंदन करता हूँ सभी नौ निर्वाचित माने संसद सदस्यों को हिर्दे से वधाई देता हूँ और विश्वास वेक्ट करता हूँ कि वर्तमान पीड़ी को हमारी देश की संसद इसी प्रकार से इतियास के अलग-अलग कालखंड में देश के साथ किन लोगों ने किस प्रकार का बिवार किया है इस से उगत कराने का कारेगर भारत की संसद करेगी तो भारत की वर्तमान पीड़ी ने कि वहल उनकी प्रतिकरतग्य होगी बलकि उनका मार्क दर्शन प्राप्त करते भे एक नए भारत के निर्मान में अपना योगदान दे पाएगे उन्होंने उम्बिरला जी को बढ़ाई दी और कॉंग्रिस पर करारा हमला बोला